नहीं, सरकार को कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, क्योंकि उनको आदत पड़ चुकी है उसकी ईवीएम की, और ईवीएम की आदत पड़ चुकी है तो बेईमानी की आदत पड़ गई। और अगर अब की बार और ऐसे ही चुनाव होता रहा तो देखो संविधान खत्म, देश खत्म, सारा सारा सिस्टम ही खत्म हो जाएगा। भाई आपको इतना घमंड है या कोई भी चीज है तो आप उसको वीवीपैट लगा के और हर वोट को अलग बक्से में डलवा दो, उससे सारा क्लियर हो जाएगा। समझ नहीं पा रही सरकार क्यों करेगी बताओ, उससे ही जब वो जीत रही है उसको उसका नुकसान होगा अगर ईवीएम अगर सही उसको कर लिया या बैलेट पेपर से अगर चुनाव हुआ तो सरकार को ही नुकसान होगा। क्यों चाहेगी सरकार? और हर आदमी यहाँ तो जिसको एक बार सीट मिल जाती है वो तो मरने तक अपना बपौती समझने लग जाता है।
नमस्कार, मैं NOORJAHAN और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ। 2024 अब नज़दीक है। लोकसभा चुनाव की तैयारी में दोनों पार्टियाँ एकदम जोरों शोरों से लगी हुई हैं, अपना प्रचार कर रही हैं। कहीं राहुल गांधी, अ, यूपी जोड़ो यात्रा निकाल रहे हैं तो जो मोदी सरकार है वो दावे वादे कर रही है कि हम लाल किले से एक बार फिर से झंडा फहराएँगे। लेकिन वहीं विपक्ष लगातार सवाल उठा रहा है कि ईवीएम में गड़बड़ी की वजह से ये लोग अपनी सरकार बना पा रहे हैं। इसी चीज़ पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ एक शख्स मौजूद हैं। सर, क्या कहेंगे आप, क्या ये ईवीएम की धांधली की वजह से सरकार बना पा रहे हैं या कोई और वजह है?
देखो, जिस तरह से ये आ रहा है ना, पहले से पहले प्रपोज कर देते हैं ये इतनी सीट हमारी, और फिर उसी हिसाब से इनकी सीट आती हैं, उसी हिसाब से इनके स्टेट आ जाते हैं। देखें अभी जो तीन स्टेट ये बोल रहे थे, ये यही बोल रहे थे और वही काम हुआ। तो इससे लगता है कि देखो कोई ईवीएम ऐसी चीज़ तो है नहीं, हैक हो सकती है, हंड्रेड परसेंट हो सकती है। उसका चिप है, देखो जिस चीज़ में चिप होती है, जैसे मोबाइल हो या कोई भी चीज़ है ना, जो इंस्ट्रूमेंट है या एपरेटस है कोई भी, उसमें अगर आप चिप यूज कर रहे हैं तो वो हैक हो सकता है, क्योंकि उस चिप का पता नहीं है वो कौन उसको बना रहा है और कहाँ वो उसका यूज हो रहा है। वो उसी के हिसाब से जो प्रोग्रामिंग उसकी होती है उसी प्रोग्रामिंग के हिसाब से वो चिप चल सकती है।
तो लगातार ईवीएम पर जो लोग सवाल उठा रहे हैं, आंदोलन कर रही है जनता, क्या इससे कुछ होने वाला है? सरकार को थोड़ा सा भी फर्क पड़ने वाला है?
नहीं, सरकार को कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, क्योंकि उनको आदत पड़ चुकी है उसकी ईवीएम की, और ईवीएम की आदत पड़ चुकी है तो देखो केवल भाजपा के अलावा और जितनी भी पार्टी हैं देश में सारी कह रही हैं ईवीएम हटा दो, या फिर ईवीएम का कोई खर्चा भी नहीं, आप ईवीएम से ही डलवा लो, लेकिन एक अलग बक्सा रख लो और जो निकलेगा ना उसका वीवीपैट से जो निकलेगा उसको अपने आप ही उस पर वो आ जाएगा, उसको अलग रख दो, उसको अलग काउंटिंग करा लो, तो उसमें कोई दिक्कत ही नहीं रहेगी। ईवीएम की भी करा लो, उससे मैच कर जाएगी, काउंटिंग भी मैच कर जाएगी, और कितने वोट कास्ट हुए वो भी मैच कर जाएँगे, और जिसको वोट गया है उसको भी मैच कर जाएगा। तो ये जानबूझ के ना उस ट्रैक पर जाना ही नहीं चाहते और कि वो ईवीएम को बंद किया जाए। ईवीएम को बंद मत करो, आप रख लो, रेगुलर रख लो, लेकिन उसके साथ में एक और बक्सा रख दो ना, उसमें कोई खर्चा भी नहीं है। आप वीवीपैट भी लगा रहे हो और फिर उसके बाद में उसका दूसरे को पता ही नहीं चलने दे रहे कि क्या हो रहा है। ब्लैक शीशा उसके ईवीएम के आगे लगा रखा है, उसमें पता ही नहीं चलता ना कि किसको वोट डाला है।
और ये एक डाला बल्ब जला सात सेकंड के लिए और तुरंत बंद हो गया, फिर दूसरा आया उसने डाला, उसको दिख गया। अब पता तो नहीं है ना उसे, तो पता नहीं है ना कि तेरा वोट कहाँ गया।
हम्म। सुप्रीम कोर्ट के दो वकील ये बोल रहे थे कि हमें बस डेढ़ सौ ईवीएम दे दो, हम कुछ जांच पड़ताल करके आपको बता देंगे कि ये धांधली हो रही है कि नहीं हो रही है।
जिस तरह से सरकार और वो चुनाव आयोग ये कह रहा है ना कि हैक नहीं हो सकती, तो उन्होंने इसलिए ही मांगा महमूद पारचा जी ने और उन्होंने वकील साहब ने हमारे, हाँ, कि आप हमें दे दो पचास पचास दे दो और पचास दे दो ईवीएम और पचास दे दो उनके जिससे वोट डलती है ना, वो जो होता है उसको कंट्रोल यूनिट, उनको उनको मांगा है।
हम्म। हम्म। जी।
वो तीन से पचास सेट मांगे हैं तो डेढ़ सौ हो गए, तीन होते हैं एक में जब हम वोट डालते हैं तो।
हम्म।
तो उसके बाद में वो कह रहे हैं हैक करके हम सब पब्लिक के सामने दिखाई देंगे, पचास पॉइंट पर ले, ले जाकर रखेंगे जो बड़े बड़े शहर हैं, तो उसलिए वो पचास मांग रहे हैं, लेकिन उनको देगा कोई नहीं।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये तो देखो एक मिनट सुनो ना, जिसको बेईमानी की आदत पड़ गई, और अगर अब की बार और ऐसे ही चुनाव होता रहा तो देखो संविधान खत्म, देश खत्म, सारा सारा सिस्टम ही खत्म हो जाएगा, क्योंकि वो अपने हिसाब से कानून बना ले, जैसे CHINA में है, पर अपने आप ही वो कर लेते हैं, सारा सिस्टम कर लेते हैं राष्ट्रपति, तो जैसे RUSSIA में है, जैसे उत्तर कोरिया है, तो कितने तानाशाहों के देश हैं, ये तो तानाशाही देश ना।
हम्म। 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 लेकिन यहाँ पे जो है अ, INDIA में तो तानाशाही नहीं है ना, लोकतंत्र सरकार है, जनता चुनती है इनको।
लोकतंत्र को कोई नहीं मान रहा ना, जनता चुननी होती तो ईवीएम में से डलवा लो ना उससे, जनता चुनेगी तो चुनेगी।
हम्म।
भाई आपको इतना घमंड है या कोई भी चीज़ है तो आप उसको वीपी पैड लगा के और हर वोट को अलग बक्से में डलवा दो, उससे सारा क्लियर हो जाएगा, कोई टेंशन रहेगी नहीं, किसी के दुविधा नहीं रहेगी।
हम्म। हम्म।
अब वोट मैं दे के आ रहा हूँ लेकिन मुझे पता ही नहीं है कि मेरा वोट कहाँ गया है, तो उसका फ़ायदा क्या है?
हम्म।
वो तो एक वही है, तानाशाही हो गई ना।
हम्म।
तो वो तानाशाही अगर ऐसे ही चलती रहेगी तो ये कहाँ वो बचेगा, कुछ भी चीज़ बचने वाली नहीं है।
हाँ।
देखो भुगतना सबको पड़ेगा, जनता अभी भी गर्दन झुका के नीचे बैठी हुई है, या उसमें जो आ रही है ना आवेश में आके और उसमें सिंपैथी में और आके ये जो दे रहे हैं ना इनको जो वोट दे रहे हैं, ये खुद ही पछताएगी बाद में।
हम्म। हम्म। JANTAR MANTAR पे सुप्रीम कोर्ट के दोनों वकीलों ने, महमूद प्राचा और दूसरे जो वकील थे, उन्होंने लाइव करके दिखाया था कि किस तरीके से ईवीएम हैक करा जाता है।
हाँ, तो वो डेमो दिखा रहे थे ना लाइव, तो वो पचास ऐसा चुनाव आयोग की ओर मिल जाएंगी।
हाँ।
अगर चुनाव आयोग की मशीन मिल जाएगी तो कोई ऑप्शन नहीं रहेगा ना, कोई बात नहीं रहेगी कहने को।
हम्म।
अब तो वो कह रहे होंगे उनकी ईवीएम थी जी, उन्होंने क्या किया, कैसी ईवीएम लाए, तो सौ बात हो गई ना।
हम्म।
लेकिन अगर चुनाव आयोग देगा और उसको हैक करके दिखाया जाएगा तो उससे पब्लिक के दिमाग में कोई शक स्वभाव नहीं रहेगा, तो वो क्लियर हो जाएगी बात।
हम्म। हम्म।
अगर नहीं होगा तो नहीं होगा, नहीं समझ रहे तुम ऐसे ही करवा लेना, लेकिन उन्हें दे दो ना, क्या दिक्कत है, देगा नहीं।
हम्म। हाँ, लाइव लाइव दिखा दिया है, जनता भी मुझे लग रहा है समझ गई है लगभग, लेकिन सरकार नहीं समझ पा रही है ना, सरकार को थोड़ा सा भी फर्क नहीं पड़ता वो दिखाई दे रहा है।
हाँ, समझ नहीं पा रही सरकार, क्यों करेगी बताओ? उससे ही जब वो जीत रही है, उसको उसका नुकसान होगा अगर ईवीएम अगर सही उसको कर लिया या बैलेट पेपर से अगर चुनाव हुआ तो सरकार को ही नुकसान होगा। क्यों चाहेगी सरकार? और हर आदमी यहाँ तो जिसको एक बार सीट मिल जाती है वो तो मरने तक अपना बपौती समझने लग जाता है ना, उसे कोई उससे मतलब नहीं है। भुखमरी इंडेक्स में सबसे नीचे चला गया देश हमारा पचासी नंबर पे पहुँच, उस पर पहुँच गया, एक सौ पंद्रह नंबर पे पहुँच लिया, पंद्रह बीस पायदान नीचे। देखो अमीरी और गरीबी में फ़र्क देख लो कितना डिफरेंस आ गया। और महंगाई है वो कितनी चरम सीमा पे है, बेरोजगारी है वो चरम सीमा पे है। पचास साल पहले जो चलता था वो उस रेसों में चल रहा है। कोई भी तो ऐसी चीज़ है नहीं जिससे देश का डेवलपमेंट हो। और ठीक है, रोड बना के दिखा रहे हो तुम, तो रोड तो तुम बनाओगे ही, क्योंकि आप जब रोड टैक्स ले रहे हो, वाहनों से ले रहे हो, तो उस रोड टैक्स को दूसरे मद में तो यूज करोगे नहीं। जब दूसरे मद में यूज नहीं करोगे तो उसका हाईवे ही बनाओगे, जो क्योंकि हाईवे का ही तुमने टैक्स लिया है, तो हाईवे बनाओगे तो उसमें भी टोल टैक्स लोगे। जब टोल टैक्स लोगे तो तुम उससे कमा रहे हो, कमाने वाली चीज़ तो तुमने कर दिया, लेकिन रोजगार कौन देगा? इन जो इतने बच्चे हर साल क्वालिफाई होके आ रहे हैं, इनके जॉब कौन क्रिएट करेगा? वो तो कर नहीं रहा।